वेकम ट्यूब फर्स्ट जनेशन कंप्यूटर में उप्योग होने वाला डिभाईस है जबकि ट्रांजिस्टर सेकंड जनेशन में उप्योग होने वाला है वेकम ट्यूब बहुत ही हीट कंजूमिंग डिभाईस है जबकि ट्रांजिस्टर बहुत ही कम हीट कंजूम करने वाल से वन ट्रांजिस्टर 40 वेकमट ट्यूब के ब्राबर होता है दुसरा वात कि इस सुपरकंप्यूटर अब आप लोगो राम से बता सकते हैं कि इस सुपरकंपूटर क्या है तो सुपरकंप्यूटर is very fast, expensive and capable computer system यानि बहुत ही बड़ा, बहुत ही किमती, बहुत ही ज्यादा कार्ज छमता में कुशल computer है इसका मुख्य काम बैज्यानिक खोज यानि बैज्यानिक सोध में, नुकलियर पाउर प्लांट में और मौसम बिभाग के द्वारा, मौसम के बारे में जनकारी प्राप्त करना, इससे भी इसका काम होता है उसके बाद है, third questions कि where is super computer used, super computer कहां उप्योग होता है जैसे आप लोग भी जाने लिए हैं, सुने भी हैं कि super computer का उप्योग metrological department में, उसके बाद, metrological department, scientific research center, nuclear power plant और भी बड़े-बड़े कारवियों के लिए super computer का उप्योग किया दाता है इसके बाद question आ सकता है, कि micro computer क्या है, तो आप लोग जानते हैं कि micro computer is very small computers that can be used at our home or any places very easily